दूब लूँज़ दूख इस बड़ टूख आप में अच्प्राइब से इस एक और मैं फिर से आप सुभी के सामने हूँ इस वीडियो में हम बात करेंगे कि यह जो एमाई रूम का अपडेट है यह किनकी डिवाइसों को सपोर्ट करता है अबढ़ार के अपडेट के अंदर और क्या कुछ मिलने वाला है क्योंकि जो भी चेंज यहां डिखाए गया है मर्ण कि और से वह साय चेंज सवेड़ाइस के अंदर देखने को मिलेगा बस एक दुन डिवाइस जोके और वे डिस्प्लेए को सपोर्ट करते हैं उनमें फ्यर स के उपर देखने इमाहिनू का लेटिस्ट वीटा का अपडेट देखकर आप यह पता कर पाऊगे कि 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 डिवाइस को सपोर्ट करता है और किन किन के अंदर क्या क्या नए फीचर देखने को मिलते हैं तो चलिए सबसे पहले हम चलते हैं इंपाउट के पेज़ पर शुरू कर आई बटन में लिंक मिल जाएगा नहीं वह उच किया तो वाच कर लेना इंड्वाइट वर्जन 10 पोको एवन को मिल चुका है और ऑफिसियली तो जिन जें डिवाइस को एवन के लिए उपडेट कर दिया गया है और बहुत साज अज़ डिवाइस के लिए अपडेट किया गए तो कुछ सब्सक्राइब करेगो चेंग है अपसर हमने जो प्र cut लाग या मshots कर दिक में और चलते हैं लोग थे गों फुचर अई रहे लेकिन काफ़े इंड्रेसिंग सीजे नई जाएग जैसे गए आप यहां पर आते हो डार्क मूड पे तो यहां पर एक नया ओप्शन देखने को मिलता है अजस्ट वाल पेपर टू डार्क मूड और साथ से रेकोर्ड नया फीचर इंट्रिवस किया गए एड किया गया जो कि यू में नहीं निखाए दिया था यू जो नया ओप्शन है यह जो हमें देखने को मेरा है मीरूप डिवाइस में जबकि यू के अंदर यह देखने को नहीं मिला दा सिर्फ ऑप्स अप्शन था तो यहां पर यह अगर आप इनेवल करते हो ता पर डिवाइस को क्या करना होगा तो रिये स्टाट करना होगा ताकि यह एक्टिव पो पान इसके बाद जब भी कोई भी wallpaper आएगा home screen पे live और आप dark mode यूज करते रहोगे तो live wallpaper भी डार्क mode की रूप में convert होके आपको show करेगा यानि पूरा डिवाइस से जो dark type के आपको देखी आई देगा जहाँ पे कहीं पे आपको white इस नजल नहीं आएगा तो देखने में काफी जला cool लगए जब पूरा system dark हो जा है wallpaper से related भी तो काफी जला मज़ाएगा तो यह नया feature से जो add किया गया है आगे है always on users के लिए कि जब आप उसे लॉग करोगे तो आपके लॉग स्कीन में जो भी notification भाई है बहुत कम डिवाइस के लिए आते थे बहुत कम application के अब सभी application को support करने लग जैसे कि हमारा k20, k20 pro, mi90, mi90 pro और बाके अज़र डिवाइस जो की always उनको support करते हैं तोहां पे notification notification अब हर एक आप का है जो सो होगा जो की काशी बात है आपके about के session पे आना है यहां पर जो miy को version है इस पर आपको 6-7 time tap करना है तब जाके आपका एक developer का option on हो जाएगा जैसी यह on होता है आपको back की ओर जाना है अगें back जाना है additional की ओर आना है यहां पर developer की option को on करना है और सबसे नीचे की ओर जाना है ठीक है तो यहां पर कुछ common features मिलेंगा है जो कि मैंने बहुत पहले आपको बताया था किस तरीके से काम करता है जैसे कि extended आपका जो power menu square यहां पर log screen और यहां पर screen time आप digital value रखना चा रिबूट कर लेना है और उसके साथ ही साथ आपको यह Android 10 का जो features है यह देखनी को मिल जाता है और इतना ही नहीं जैसे ही आप यह इसे इनिवल करते हो आपको new animation बाहर देखनी को मिल जाता है जो कि देखने में काफी जारा अच्छा लगता है जबकि starting time पे आपको यह features के लिए आया है बाकि यहां पर app warning, smart network जो कि हमें MIUI Pro में मिलता था यह साथ चीजे भी आपको यहां पर मिल जाती है लेकिन आप चाल तो इन्हें एक्सेस कर सकते हो अपने developer के options से साथ नाथ font change कर सकते हो आईकन का save बदल सकते हो यहां पर उनके जो color हो गया है जो कर सकते हो बाकि desktop mode जो कि पहले हमें home screen में देखनी को मिल जा था इसे भी है जो आप include कर दिया गया है developer के options पे तो कई सारे ऐसे options हैं जो कि पहले हमें जो बहार टेखनी को मिलते से अब add कर दिये गए developer के option पे और आए के रूपर ते हैं नए change की बात करें तो जैसे आप यहां पे Android 10 का supportable device के साथ लेकिन यह कोई big issue नहीं है आप अगर इसे hide करना चाहते हो कि यह hide हो जाए so ना करे टाप टाइक इसे enable कर दो इसका यह hide हो जाएगा hide होने काद आप देख से यहां पर space आ गया है और आपको भी overlap दिखाई नहीं दे रहा है तो उमीद करते है next update में इसे ठासा manage कर दिया जाएगा ताकि आप अच्छे से use कर पाओ और overlapping दिखने को न मिले वहीं पर बात करें तो यह पहले से prerouter मिलता है और आप यहां पर latest ओला magic दिखने को मिल जाता है जो कि बिल्कुरी अलग टाप का दिखाई देता है यहां पर चेक कर पाओगे net safety बगरा तो मैंने चे support मिल जाता है तो जिस device को L1 का support है उसे मिलेगा जिनका L1 का support नहीं मिलता है उन्हें L1 का support नहीं मिलेगा ठीक है आएक गर बात करता है performance की कैसी हमें performance मिल जाती है तो guys यहां पर आपको काफी कमाल का huge improvement देखने को मिलता है Poco F1 के अंदर जो की 373411 का है जबकि इसके पहले ज समय में 3-5 या 3-4 का स्कोर देखने को मिला था बट यह सबसे latest है जिसमें नया केर्णेल यूज किया गया है जिसके विससे आपके performance काफी जादा boost हो जाती है और आपको huge battle के साथ साथ आपको जाए performance भी देखने को मिलेगा इसके पहले वाले build में लोगे कुछ कमेंट आ रह है ठीक है यहां पर battery के standby की बात करें आप देख से 74 पर मैंने इसे left किया था नाइट के 12-30 a.m. पर मॉनिक पर जब मैं चेक करता हूँ 7 a.m. तो battery percentage आ जाती है 72% तो only on 2% की battery drain है जो की काफिक कमाल का battery वेका आपको sustain by में देखने को मिल जाता है अगर standby अच्छी है ता आप तो all backup भी अच्छा मिलेगा अगर यह वाल पर अच्छा लग रहा है तो आपको home sorry telegram पर इसका link मिल देखने को मिल जाता है जो कि मुझे काफी ज़्यादार लगा कि 3D touch में कुछ improvement की गई है और एक application की तरह अलग लगा आपको यहां पर UI देखने को मिलता है अब बात करते ह आपको सपोर्ट करता है ताकि आपके पास उन डिवाइस में से कोई भी एक रिवाइस है ताब इसका benefit ले पाओ तो चलते हम सपोर्टेवल डिवाइस की ओर तो यहां पर देखसे तो लिस्ट आ चुका है फॉस्ट में लिखा गया है रेट्मी का Note 6 Pro जिसके लिए पोर्ट रोम अवे लोला है जैसा के Poco F1 के लिए पोर्ट रोम में भी फिला लिए उच करना हूं वसकार MI8 Pro के लिए है MI8 के लिए MI6X के लिए है MI9T और K20 Pro जो कि Always On क को सपोर्ट करता है तो इन में आपको थोड़ा सा चीन देखने को मिलेगा आइकन समें जो कि Always On का है MI8 Lite है MI6 है MI Max 3 है MI Mix 2 MI9 Lite C या फिर CC 9 आप कह लो MI Note 10 या CC 9 Pro आप कह दो ठीक है MI Mix 2 SA MI9 SE है MI Mix 3 और Redmi का Note 5 जो के भी फिला मेरे पास नहीं है अदर्वाज उसके में में फ्लैश करके दिखा जैता है उसके आपको MI8 SE है Redmi का Note 8 है और साचार MI Note 3 है इन डिवाइसों को यह MI Room का अपडेट मिला है तो इसी बैक्योर चलते हैं तो आपको एको री कर दिया गया है तो बिविल्ड में थोजी चेंजिंगा को दिखाई देती है जैसे कि 20.2.28 जबकि ओफिसल बिविल्ड आया है 20.2.27 तो यह री अपलोड किया गया है जैसको से नया फोल्डर यहां पे क्रेट कर दिया गया है MI 9 और MI 9T Pro के लिए ता यह होपस हो गाइस कि म मुड़ इन्ट्रेस्टिंग वीडियो आपको चाहिए न दो गाइस चाल को सरुपराइब परना बिल्कूं नहीं बोले और में साथ बने रहे ताकि इसी तरह की इन्ट्रेस्टिंगые प्रवाइव आपको अजुचों वीडियो जो मिलते हैं तो मिलतेनेके नोगोए सब TAK झाल झाल